नमस्कार मैं हूँ मनमोहन भट क्या आपको मालूम है समान नागरिक सहिता को लेकर उत्तरा घंड के अलावा और कौन सा प्रदेश है जो आगे बढ़ रहा है क्या मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी को किसी दूसरे प्रदेश का मुख्यमंत्री भी बीजेपी में टक्कर दे रहा है ये बात मैं आज क्यों कह रहा हूँ इसका खुबासा मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ वास्ताव में असम के मुख्यमंत्री हिमंता विस्वा शर्मा भी समान नागरिक सहिता से संदर्भित ही कुछ चीजों को अपने राज्ये में लागू करने के दिशा में आगे बढ़ रहे हैं पांच फरवरी से असम का बजट सत्र भी शुरू होने जा रहा है और पांच फरवरी से उत्तराखंड का भी विशेश सत्र शुरू होने जा रहा है इन दोनों सत्रों में एक खास बात है, खास बात ये है कि उत्तराखंड सरकार समान नागरिक सहिता के संदर्व में प्राप्त हुई रिपोर्ट को कैबिनेट से मन्जूरी दिलाने के बाद विधान सभा के पटल पर रखने जा रही है यानि राज्य सरकार समान नागरिक सहिता की दिशा में आगे बढ़ सकती है इस तरीकी का दावा सरकार कर रही है इस तरीकी का दावा बीजेपी के भी कई बड़े निता कर रहे है और ठीक इसी तरीके का एक और प्रावधान असम के मुख्यमंत्री हिमंता ने भी किया है बहु विवाह पर रोक लगाने की दिशा में कानून को तयार किया जा रहा है जो वहां का न्याय विभाग है और वहां की जो समिती है उसने अपना सारा काम कर दिया है 5 फरवरी से 28 फरवरी तक असम का बजट सत्र चलेगा और वहां पर इसे पेश किया जाएगा अब आप टाइमिंग को देख लीजिए असम की टाइमिंग और उतराखंड की टाइमिंग एक ही है दोनों ही वीजेपी के मुख्यमंत्री हैं दोनों ही अपने अपने राज्य में समान नागरिक सहिता और बहु विवहा प्रथा पर रोक लगाने जैसे कानून बना रहे हैं तब उतराखंड में समान नागरिक सहिता बन रही है और असम में बहु विवहा पर रोक लगाया जाने का प्रावधान किया जा रहा है हिमन्ता भी अपने कई भाशनों में कह चुके हैं सारवजनिक रूप से कि अपने यहां भी वो समान नागरिक सहीता को लागू करेंगे अब दो अलग-अलग राज्यों में अगर ये पाइलेट प्रोजेक्ट है तो क्या असर होगा हिमन्ता की बात करते हैं पहले अगर असम में वो लागू होगा बहु पत्नी पहु पती या बहु विवहा पर कोई रोक लगाई जाएगी तो उसका असर ना सिर्फ असम में होगा बलकि असम से जुड़ते हुए पश्चि मंगाल में होगा बिहार में भी होगा जारखन तक भी वो बात जाएगी और जो इस्टन इंडिया है पूर्वी भारत जो है वहाँ पर इसका बड़ा व्यापक असर होगा नौर्थ हीस्ट में भी इसका बड़ा असर हो सकता है और जो पुशकर सिंग धामी के नित्रतो वाली सरकार समान नागरिक सहीता पर आगे बढ़ेगी तो उसका सीधा असर उत्तरप्रदेश में होगा, हिमानचल में होगा, हर्याना में होगा, मध्यप्रदेश और राजिस्थान में होगा हिंदी बेल्ट जो है खास तोर पर वहाँ पर वो प्रभावित करेगा, पश्यम भारत में भी प्रभावित करेगा यानि बीजेपी ने बहुत सोची समझी रणनीती के तहत असंग और उत्तरहण को चुना है और टाइमिंग एक ही है, इन प्रावधानों को लाने का बजट सत्र में या विशेश सत्र में लाने का समय एक ही है यानि जो बीजेपी की टॉप लीडर्शिप ने टै किया था, उसको एक्जिक्यूट करने के जिम्मेदारी पुश्कर सिंधामी और हिमन्ता के पास है देखना ये होगा, दोनों ही मुख्य मंतरी किस तरीके से जो काम कर रहे हैं, उसको किस तरीके से एक्जिक्यूट कर पाते हैं, जो प्लैनिंग हो गई है और ये देखना भी काफ़े मैत्पूर्ण है कि ये जो रेस है, बहु विवाह पर रोक लगाने की और उतरह हंड में समान नागरिक्ता लागू किये जाने की, इस रेस में कौन पहले बाजी मारता है, क्या हिमन्ता पहले कानून बनाकर वाहवा ही लूट लेगे, या समान न प्रियासों में सफल हो सकते हैं, दोनों ही ऐसा लगता है, शिर्स नेत्रत तो जो BJP का है उसके लाडले हैं, और उसका जो कोर एजेंडा है, उसको लागू करने में पूरी तयारी वो कर चुके हैं, अब ये के लिए साती हो इतना ही, अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मु लाकात होगी तब तक इजाज़त दीजिए नमस्कार